आदाब नाजरीन, मैं हूं आपके साथ कशफी शमाल और आप देख रहे हैं प्रोग्राम गुफ्तगू। गुफ्तगू में आज हमारे साथ जो शख्सियत गुफ्तगू करने के लिए मौजूद हैं वो एक बहुत ही मशहूर शख्सियत हैं, बहुत ही मशहूर पर्सनालिटी है। टीवी और थिएटर की दुनिया का वो नाम है जिससे आजकल की पीढ़ी को काफ़ी कुछ सीखने को मिलता है। तो हमारे साथ आज गुफ्तगू करने जा रहे हैं महाभारत के द्रोणाचार्य सुरेंद्र पाल जी। आपका बहुत बहुत स्वागत है हमारे इस प्रोग्राम में जिसका नाम है गुफ्तगू।
नमस्कार। गुफ्तगू के सभी दर्शकों को सुरेंद्र पाल सिंह का प्रणाम स्वीकार हो। आपने मुझे महाभारत में देखा था द्रोणाचार्य के रूप में, देवों के देव महादेव में देखा था प्रजापति दक्ष के रूप में, और शक्तिमान में देखा था, सही पकड़े, किल्विष के रूप में। जी हाँ, मैं सुरेंद्र पाल सिंह, फिल्म और टेलीविज़न जगत का कलाकार। आज आपके सामने मेरा सौभाग्य है कि गुफ्तगू में मुझे मैडम ने आज बुलाया है और मुझसे बातचीत करने के लिए मैं, मैं यहाँ आज बैठा हुआ हूँ। मैं आपके सभी सवालों के जवाब दूंगा। पूछिए।
मेरा सबसे पहला सवाल है कि आप, आपकी पैदाइश हुई थी लखनऊ में, फिर लखनऊ से फिर आपका जो करियर जो शुरू हुआ वो कहाँ से शुरू हुआ?
जी।
बचपन से मैं आपके बारे में जानना चाहती हूँ क्योंकि हर कोई आपके बारे में जानने के लिए बहुत उत्सुक है।
मैं एक चीज़ बता दूं, मेरे पिताजी जो थे पुलिस में डीएसपी थे और उत्तर प्रदेश पुलिस में थे। उनका ट्रांसफरेबल जॉब था, वो हर जगह ट्रांसफ़र होते रहते थे। हमारा जन्म ज़रूर लखनऊ में हुआ था, लेकिन हमारी हमारी जो परवरिश है वो अलग-अलग शहरों में होती रही है। जैसे हम मथुरा में भी रहे हैं, हम बरेली में, मुरादाबाद में भी रहे हैं और हम इटावा जैसे शहर में भी रहे हैं। तो ज़्यादातर हमारी एजुकेशन जो है वो इटावा में हुई है। इटावा जो कानपुर और आगरा के बीच में एक छोटा सा शहर है इटावा, वहीं पे हमने अपनी एजुकेशन की थी। और जैसा कि सभी लड़कों के दिल में होता है कलाकार बनने का एक सपना होता है, वैसे ही एक सपना हमारे दिल में भी था कि हम कलाकार बनेंगे। हम छः भाई थे, पांच बहनें थीं, मैं सबसे छोटा घर में था। तो सब भाई तो बहुत बड़ी बड़ी आर्मी में, पुलिस में, एयरफोर्स में बड़ी बड़ी पोस्टों पे चले गए, लेकिन मैं ही एक निकम्मा जो था वो पीछे रह गया। लेकिन मेरे दिल में यही था, एक दिन पिताजी ने मुझसे पूछा तुम क्या बनोगे, तो मैंने कहा बाबूजी जब मैं चाहता हूँ कि जब मैं सड़क पे चलूँ तो लोग ये ना कहें कि दशरथ सिंह का बेटा देखो सुरेंद्र पाल सिंह जा रहा है, बल्कि ये कहें कि देखो सुरेंद्र पाल का बाप दशरथ सिंह जा रहा है।
तो मेरे फादर को मेरे पे बहुत गुस्सा आया, बोले तुम फिल्म लाइन में जाओगे, फिल्म लाइन में आज तक कभी कोई कामयाब नहीं हुआ। मैंने कहा जो कामयाब लोग होते हैं वो अलग होते हैं, उनकी उनकी सोच अलग होती है और उनकी जंप अलग होती है, सब कुछ अलग होता है उनका। अगर आप ज़िंदगी में मेहनत करने से नहीं डरते हैं तो जीवन में कोई भी चीज़ आपके लिए असंभव नहीं है, हर चीज़ को आप पा लेते हैं अपने जीवन में। मैंने भी वही ज़िंदगी में कुछ सोचा, मैंने कहा देखिए दो ही चीज़ हैं जो मुझे सबसे ज़्यादा सोशलाइज़ कर सकती हैं, एक है नेता, दूसरा है अभिनेता। नेता बनने के मेरे में गुण नहीं थे, इसलिए मैं नेता तो नहीं बन पाया, लेकिन अभिनेता बनने की मैंने कोशिश ज़रूर की और उसी उसी उम्मीद और उसी आस के ऊपर मैंने बम्बई तक की अपनी सफ़र तय किया। और वहाँ पे जाने के बाद फिर मैंने वहाँ पर एक थिएटर ग्रुप ज्वाइन किया, यात्री के नाम से। ओम कटारे जी उसको आज भी करते हैं, उसके प्लेज वगैरह, उनका प्ले। और वहाँ पे हमने प्ले, छोटे-छोटे प्ले करने शुरू किए, उसमें छोटी-छोटी भूमिकाएँ मिली शुरू में तो हमें, लेकिन फिर धीरे-धीरे उसी दौरान मेरी मुलाकात कादर खान जो हमारे विलन और राइटर थे, उनसे मुलाकात हो गई और सुभाष घई साहब से मुलाकात और उन्होंने उसी वक्त क्रोधी एक फ़िल्म बना रहे थे और उसमें मुझे एक छोटी सी भूमिका दी विक्टर इंजीनियर की। छोटी सी भूमिका, बहुत छोटी थी, लेकिन वो थी धर्मेंद्र जी के साथ, धर्म जी के साथ थी और एक बड़े कलाकार के साथ काम करने का एक अलग एक्सपीरियंस होता है। तो मुझे पहले टेलीविज़न नहीं था, टेलीविज़न नहीं होने के लिए कलाकार के सामने संघर्ष बहुत ज़्यादा करना पड़ता था। आज टेलीविज़न एक्टरों को जो है काम बहुत ज़्यादा दे देता है। फ़ौरन एक एक्टर आता है, उसको तीन हज़ार, पाँच हज़ार, दस हज़ार, पंद्रह हज़ार, बीस हज़ार, पचहत्तर हज़ार रुपये पर डे मिलने लगता है और उसकी गाड़ी चल रही थी। हमको छः महीने में एक शूटिंग होती थी तो हमको पैसे मिलते थे और बड़े कम से मिलते थे, पाँच सौ रुपये मिलते थे, हज़ार रुपये मिलते थे। ऐसे पाँच सौ हज़ार में हमें गुजर बसर करने पड़ा। मैं खाना भी एक वक्त का खाता था, इसलिए कि सुबह का दोपहर में खा लूँगा तो सुबह का भी हो जाएगा, शाम का भी हो जाएगा। इस तरह हम गुजर बसर करते थे। हमारे टाइम पे स्ट्रगल बहुत ज़्यादा था, लेकिन समहाउ ईश्वर की कृपा रही है, धीरे धीरे गाड़ी आगे बढ़ने लगी है। और उसके बाद ही मुझे 82 में फ़िल्म मिल गई थी आ, कादर खान की आ, शमा, शमा, जिसके गाने बहुत बड़े हिट हुए थे और उसमें शबाना आज़मी के साथ मुझे as a hero, negative hero काम करने को मिला था। मेरे साथ बहुत बड़े बड़े कलाकार थे, कादर खान साहब थे, कुलभूषण खरबंदा थे, गिरीश कर्नाड जी थे और मास्टर राजू था जो छोटे बच्चे का रोल किया था। और मैं उस फिल्म में बतौर हीरो आया और वो फिल्म बहुत बड़ी हिट हुई, बहुत बड़ी सुपर हिट हो गई। और उसके बाद फिर मेरे लिए रास्ते फिल्मों के खुल गए। खुलने के बाद भी कोई बहुत अच्छा, उसके बाद गुलामी फिल्म की मैंने जे पी दत्ता साहब की, और बहुत अच्छी अच्छी फिल्में की। लेकिन उसी दौरान मुझे रामायण जो था सागर साहब का बहुत हिट हो गया था। और उसके बाद लोग मुझे ये कह रहे थे मार्केट में कि एक और बहुत बड़ा सीरियल बनने जा रहा है महाभारत, तो why don't you try for that. हमारी हीरोइन थी वहाँ, रोशनी करके थी, उसने कहा सुरेंद्र तुम ट्राई क्यों नहीं करते, तुम अर्जुन के रोल के लिए बहुत परफेक्ट हो, तुम जाओ, गो एंड मीट देम। तो मैंने कहा अच्छा मैं जाता हूँ। मैं गया वहाँ पे मिलने, तो उन्होंने कहा हम आपका ऑडिशन लेंगे। ऑडिशन से मैं कुछ कतरा गया था कि मैंने कहा हम फिल्मों के हीरो हैं, हमारा ऑडिशन क्यों, क्योंकि उस वक्त लोग जब बड़ा ईगो की प्रॉब्लम आ जाती थी, तो मैंने उनको मना करके चला आया था। उसके बाद गूफी पेंटल साहब ने मुझे एक दिन बुलाया, गूफी पेंटल साहब ने बोले एक दिन बुलाया, बोले एक रोल है महाभारत में, तुम करो। तो उन्होंने जब मुझे बुलाया तो उन्होंने बोला भाई ये द्रोणाचार्य का रोल है। तो मैंने कहा द्रोणाचार्य का रोल, एक बुढ़े का रोल मैं करूँगा, मैं तो हीरो बनने आया हूँ, सपने मैंने बहुत बड़े बड़े देखे हुए थे, और ये एक छोटा सा मतलब बुढ़े का रोल, मैं तो इंडस्ट्री में आते ही एक बुढ़े की इमेज हो जाएगी मेरी, और लोग जो है मुझे अपनी फिल्मों में लेने से मना कर देंगे, बोलेंगे हाँ not interested, I was not interested at all.
मतलब आप इंटरेस्टेड नहीं थे?
मैं तो छोड़ के भी चला गया था, मैं तो ऑफिस के नीचे भी उतर गया था बी आर चोपड़ा साहब के यहाँ। तो फिर नीचे से एक चपरासी भागा भागा आया मेरे पास, बोला सर आपको बुलाया है उन्होंने। और फिर मैं ऊपर गया चोपड़ा साहब के पास मिलने के लिए, और समहाउ वहाँ पे राही मासूम रज़ा जो हमारे राइटर थे वो सभी लोग बैठे हुए थे, और उन्होंने हमें बताया कि द्रोणाचार्य एक आर्मी के जनरल की तरह था, एक बहुत बड़ा इंसान था, बहुत शक, बड़ी शख्सियत थी, और वो किसी भी अर्जुन को बना सकता था, दुर्योधन जैसे लोगों को थप्पड़ मार के बैठा सकता था, उसके पास इतनी ताकत थी। तो उन्होंने जब मुझे बहुत ज़्यादा कन्विंस किया तो मैं मुझे भी ऐसा लगने लगा कि हाँ इसमें कार्य करने से, लेकिन मैंने ये नहीं सोचा था कि महाभारत कभी इतना बड़ा हिट होगा, दर्शक उसे इतना पसंद करेंगे, या ऐसा होगा कि हिंदुस्तान में सड़कें खाली हो जाएंगे। ये एक ऐसा सत्य है जो लोगों को यकीन नहीं कर सकते हैं कि सड़कें खाली हो जाएंगे। सड़कें खाली होना it is impossible. हमने ऐसा सोचा नहीं था, और मैंने नहीं सोचा था, बी आर चोपड़ा साहब ने नहीं सोचा था, रवि चोपड़ा ने नहीं सोचा था, और मेरे ख्याल से किसी भी कलाकार ने नहीं सोचा था कि ऐसा होगा। लेकिन जब महाभारत टेलीकास्ट होने शुरू हुई तो तीसरे एपिसोड जब भीष्म प्रतिज्ञा आती है मुकेश खन्ना की, उसके बाद शो ने बहुत बड़ी लीप पकड़ी, और उसके बाद तो जग जाहिर है, सब लोगों को मालूम है कि पुरानी महाभारत कितनी पॉपुलर रही है और लोगों ने हिंदुस्तान में उसे कितना पसंद किया है, कितना सराहा। आज भी मैं सड़क पे चलता हूँ तो लोग मुझे पीछे से कहते हैं, ए देखो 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 द्रोण-, द्रोणाचार्य जा रहा, देखो द्रोणाचार्य जा रहा। आज लोग मुझे मेरे अपने असली नाम से नहीं जानते हैं, सुरेंद्र पाल के नाम से कम जानते हैं, लेकिन द्रोणाचार्य से पूरा पूरा विश्व जानता है। मैं तो ये कहूँगा।
आपने द्रोणाचार्य का रोल किया जो कि पॉजिटिव था, फिर आपने किल्विश का रोल किया शक्तिमान में जो कि नेगेटिव था, तो क्या डिफरेंस लगा और आपको किस में ज़्यादा मज़ा आता है, पॉजिटिव रोल्स में नेगेटिव? क्योंकि ज़्यादातर आपकी जो फिल्में हैं, जो सीरियल्स हैं, पॉजिटिव हैं।
मैं एक बात बता दूं आपको अपने बारे में।
मैं एक वो कलाकार था जो चुनौती लेने से कभी घबराता नहीं था। आप ये सोचिए, जब मुझे हीरो बनना था तब मैंने एक बुढ़े का रोल कर लिया था, जो सौ साल की, जिसकी सफ़ेद दाढ़ी थी, सफ़ेद विग थे सारे। मैंने उसे भी चुनौती के रूप में स्वीकार किया था। मैंने ये नहीं कभी कहा था कि यहाँ इमेजेस काम करती हैं टेलीविजन फिल्म के अंदर, तो इमेज जो है मुझे जो है इमेज जो है मेरे ऊपर छा जाएगी, मेरे ऊपर हावी हो जाएगी और मैं काम नहीं कर पाऊँगा। मैंने उसी वक्त अपने आप को मैंने कहा ये मेरे लिए किल्विश का रोल करना बहुत ज़रूरी है, अगर इसको मैं नहीं करूँगा तो मेरी इमेज नहीं टूट पाएगी। और मैं सच कहता हूँ कि I am thankful to Mukesh Khanna ji कि उन्होंने मुझे, जबकि वो एक ही आदमी के पीछे पड़े हुए थे, अमरीश पुरी जी ही मेरा ये रोल कर सकते हैं, किल्विश कोई हिंदुस्तान में नहीं कर सकता। मैंने कहा जब तक तुम किसी एक्टर को दोगे नहीं तब तक कोई करेगा कैसे, जब तुम किसी को दोगे तब करेगा ना। अमरीश पुरी, अमरीश पुरी, अमरीश पुरी, अरे अमरीश पुरी एक बार चांस तो दे के देखो किसी भी कलाकार को, हम हो सकता है आपको निराश ना करेंगे, उससे ज़्यादा अच्छा करके देंगे। और उसके बाद हमने इस रोल को किया, बखूबी किया। हिंदुस्तान में सात साल तक ये सीरियल चला है, सेवन ईयर्स चला है, क्योंकि पहले सिर्फ दूरदर्शन था, प्राइवेट चैनल्स नहीं थे। तो और शक्तिमान ने मुझे as a as a actor, as an actor बता रहा हूँ मैं, मुझे मुझे बहुत ख्याति दी, पॉपुलैरिटी दी, एज ए कलाकार मुझे बहुत बड़ा नाम दिया।
दूरदर्शन से आपने करियर की शुरुआत की थी और अभी आप दूरदर्शन के ही चैनल पर बैठे हुए हैं, तो कैसा लगता है उन पुरानी बातों को जब आप याद करते हैं? तो
दूरदर्शन मुझे बहुत अच्छा लगता है और मुझे आज भी ऐसा लगता है कि दूरदर्शन के जो प्रोग्राम्स हैं वो अपनी भारतीय संस्कृति से लिप्त हैं, उसमें अपनी संस्कृति ज़्यादा दिखाते हैं, अपने कल्चर को ज़्यादा दिखाते हैं। वेस्टर्न कल्चर को बहुत बिल्कुल ना ना के बराबर दिखाया है उन्होंने। वेस्टर्न कल्चर, वेस्टर्न कल्चर क्या है, जो बाहर में हॉलीवुड की पिक्चरें बन, सीरियल बन रहे हैं उनकी अडॉप्टेशंस हैं, वो लोग बनाते हैं। लेकिन हमारे यहाँ देखिए बुनियाद, नुक्कड़, महाभारत, रामायण, चाणक्य, चंद्रकांता जैसे अच्छे अच्छे धारावाहिक बने हैं, ये सब दूरदर्शन पे बने हैं। और दूरदर्शन से मुझे बहुत लगाव है। मैंने दूरदर्शन पर काम करना कभी नहीं छोड़ा। मेरा औरत करके सीरियल था मंदिरा बेदी जी के साथ, वो बहुत चला है, बहुत पसंद किया गया है। और उसके बाद भी मेरे दूरदर्शन मैंने कभी भी नहीं छोड़ा और आज भी नहीं छोड़ रहा हूँ। आज भी मेरा अधिकार करके एक शो चल के गया है दूरदर्शन पे। तो मेरे जितने भी शोज़ हैं दूरदर्शन जो है, मैं आज भी ये कह सकता हूँ कि गांव के अंदर इंटीरियर तक हमारे देश के कोने-कोने में दूरदर्शन की पहुंच है।
और ये बात ज़रूर आप सही कह रही हैं कि मैंने प्राइवेट चैनलों पे बहुत ज़्यादा काम किया है, लेकिन मैंने दूरदर्शन पे हमेशा एक शो पकड़ के रखा है, क्योंकि समहाउ मुझे ऐस, आज भी ऐसा लगता है कि जीवन में मैं जिस जगह भी खड़ा हुआ हूँ उसमें दूरदर्शन का बहुत बड़ा सहयोग है।
आपने इतने सारे मैथोलॉजिकल सीरियल्स में काम किए, चंद्रकांता है, शक्तिमान है और बहुत सारे हैं, महाभारत है, और उनका अभी जो रीमेक बनने लगा है तो इस पर आप क्या कहेंगे? अभी भी लोग आपको उसी तरह से याद करते हैं, जो नए रीमेक्स बने वो लोगों को याद भी नहीं है, तो कैसा लगता है इस बारे में जब सोचते हैं तो?
मैं एक चीज़ अपने दर्शकों को भी बताना चाहूँगा इसके बारे में कि जो पहले के जो सीरियल थे, मैं मानता हूँ आपकी बात से मैं पूरी तरह से सहमत हूँ कि जो टेक्निक आज है हमारे पास, जितनी एडवांस टेक्निक आज हमारे पास है उतनी हमारे पास उस वक्त नहीं थे। आज के जो कैमरे हैं, जो एडवांस, इतने एडवांस कैमरे हैं कि उस वक्त नहीं थे हमारे पास। और उस वक्त जो था एचडी का वो नहीं था, चलन नहीं था। और महाभारत, रामायण, चंद्रकांता, शक्तिमान जैसे जो शोज़ बने हैं उसमें एक आत्मा थी, सोल थी, जो लोगों को बहुत पसंद आती थी। भले ही मैं आपकी बात से सहमत हूँ कि टेक्निकली बहुत एडवांस नहीं थे, लेकिन उसमें सोल थी और वो सोल लोगों को दिखती थी। उसके बाद क्या हुआ, जब अब जो महाभारत चैनलों पे बननी शुरू हुई है उसमें लोगों की बॉडी, कम कपड़े, ये इधर से वो है, इधर से वो है, इस तरह की चीज़ें जो आने लगी, लोगों की बॉडी के ऊपर ज़्यादा वर्क होने लगा है और उसमें से सोल मिस हो गई। बनाया आपने टेक्निकली बहुत अच्छा बना दिया, टेक्निक पे ज़्यादा ध्यान दे रहे हैं आप। आप जो उसमें डायलॉग है, लफ्फाजी जिसे हम कहते हैं, जिसे कहते हैं जैसे महाभारत के जो डायलॉग थे वो आज भी मेरी ज़ुबान पे लटे हैं। आज भी तीस साल हो गए, तीस साल पहले। हाँ, एक वो उस वक्त का है जब द्रौपदी का चीरहरण के लिए दुशासन उसे खींच के लाता है तो द्रोणाचार्य प्रोटेस्ट कर, करते हैं वहाँ पे, कहते हैं केवल द्रुपद सुता की लज्जा नहीं लुटी है आज यहाँ, सारी नारी जाति के संग लज्जित सभ्य समाज यहाँ। मेरी यही प्रार्थना है राजन, इस दुर्योधन को दंड कठोर मिले, जितना घोर पाप उससे भी अधिक दंड घन घोर मिले।
वाह।
तो कहने का मतलब यह है कि उन उस भाषा में जो गरिमा थी, उस भाषा में जो एक जोश था, जैसे वो कहता है अपनी जैसे द्रोण द्रोण दुर्योधन उसको वार्न करता है रणभूमि के अंदर कि आप हमारे प्रधान सेनापति हैं, लेकिन आप युद्ध जो है पांडवों के पक्ष में कर रहे हैं, और चिल्लाता है उनके ऊपर, कहता अपनी नात की आंच धीमी करो दुर्योधन, ये मत भूलो कि तुम आचार्य द्रोण से बात कर रहे हो, उन, उन असहाय पांडव पुत्रों से नहीं। मैं तुम्हारे एक एक शब्द का उत्तर अपने बाणों से दे सकता हूँ। रणभूमि और कीड़ा भवन में अंतर करना सीखो। युद्ध हमारे पक्ष में है, किंतु युद्ध का परिणाम हमारे पक्ष में नहीं है। अर्जुन को युद्ध भूमि से दूर हटा लो। मैं युधिष्ठिर को बंदी बनाकर तुम्हें सौंप दूँगा, और हाँ, कल मैं चक्रव्यूह की रचना करूँगा, कल मैं चक्रव्यूह की रचना करूँगा। तो इतने लंबे लंबे डायलॉग आप कहोगे कि हम लोगों को याद कैसे हो जाते थे। मैं यही बताना चाह रहा हूँ आपको कि वो जो सरलता थी, वो जो सोल थी, वो जो आत्मा थी उसके अंदर, वो बाहर निकल कर आती थी। हम लोग दिल से बोलते थे, जुबान से नहीं बोलते थे कि ठीक है डायलॉग मिल गए तो बोलने हैं, कहने हैं, ये करना है, वो करना है, नहीं करते थे। उनको फील करते थे, महसूस करते थे, अंदर से कोशिश करते थे कि दिल से आवाज़ निकले। तो वो महाभारत लोगों के, अगर हमारी दिल से आवाज़ निकली तो लोगों, हमारे, हमारी जनता के दिलों में पहुंची वो आवाज़। इसलिए वो महाभारत इतना पॉपुलर हुआ, रामायण इतना पॉपुलर हुआ, चंद्रकांता। अब क्या होने लगा, टेक्निक खूबसूरत है गई, कॉस्ट्यूम सुंदर हो गए हैं, सेट बहुत खूबसूरत हो गए हैं, ये सब चीज़ें तो सुंदर हो गई हैं, लेकिन उसमें से आत्मा चली गई है। टेक्निकली बहुत एडवांस है चीज़ें, लेकिन वो है। और यही कारण है कि अभी तक करीब सत्रह बार महाभारत बन चुकी है, शायद बारह तेरह बार रामायण बन चुकी है, हर चैनल पे आ चुकी है। हिंदुस्तान का कोई भी चैनल देख लो उसमें आ चुकी हैं, रिपीटेड टेलीकास्ट हो चुकी हैं। इसलिए मैं आपको एक चीज़ बताना चाहता हूँ और दर्शकों को भी बताना चाहता हूँ कि ज़ीरोक्स कॉपी ज़ीरोक्स ही होती है, ओरिजिनल ओरिजिनल ही होता है। जैसे अमिताभ बच्चन, अगर ओरिजिनल अमिताभ बच्चन और आप डुप्लीकेट अमिताभ बच्चन को बोलोगे कि भाई आप इसको भी देखो, तो जो डुप्लीकेट अमिताभ बच्चन है वो ज़ीरोक्स कॉपी है, उसका अमिताभ बच्चन ओरिजिनल नहीं है। इसलिए अमिताभ बच्चन की हमेशा पूछ ज़्यादा होगी, वो ओरिजिनल है, ओरिजिनल ओरिजिनल ही होता है।
आपने टेलीविज़न किया, सीरियल्स किया, थिएटर किया और अब आप वेब सीरीज़ में भी इन्वॉल्व हैं। तो आपको सबसे ज़्यादा स्ट्रगल, सबसे ज़्यादा मुश्किलात का सामना किसमें करना पड़ा?
ऑफ कोर्स मैं तो ये कहूँगा कि थिएटर जो है बहुत डिफ़िकल्ट मीडिया है। सबसे ज़्यादा मेहनत जो है वो थिएटर में ही लगती है, क्योंकि थिएटर में एक चीज़ है कि कोई रिटेक नाम की चीज़ नहीं है। जबकि हमारे फिर हर जगह जो है अगर हमारा शॉट ख़राब हो गया है या किसी कारणवश हम उसको उतनी इंटेंसिटी से हम परफॉर्म नहीं कर पा रहे तो हम सेकंड टेक दे देंगे, थर्ड टेक दे देंगे। लेकिन जब हम स्टेज के ऊपर काम कर रहे हैं, मंच के ऊपर काम कर रहे हैं, तो हमारा कोई रिटेक नहीं होने वाला है, हमको बेस्ट देना ही देना है। तो उसके लिए जो अलर्टनेस है वो होना बहुत ज़रूरी है कलाकार के अंदर। और अभी इन दिनों मैं महाभारत नाम का एक प्ले कर रहा हूँ, जिसके दिल्ली में भी बहुत ज़्यादा शो हो चुके हैं, करीब पच्चीस पच्चीस शो हो चुके हैं Mahabharat on stage, on stage, जिसे पुनीत इस्सर साहब ने डायरेक्ट किया है और लिखा भी उन्होंने है, और फेलिसिटी थिएटर वाले जो हैं वो इसको प्रोड्यूस कर रहे हैं और मैं उसमें काम कर रहा हूँ और फिर द्रोणाचार्य का रोल कर रहा हूँ। Once again I am playing the Dronacharya, और अच्छा लगता है, एक अलग मज़ा आता है और ऑडियंस का रिस्पॉन्स तुरंत मिलता है वहाँ। जबकि हम फिल्म और टेलीविज़न के में जब काम कर लेते हैं, जब फिल्म रिलीज़ होगी या टेलीविज़न का सीरियल जब टेलीविज़न के ऊपर आएगा, तब दर्शक हमको देखते हैं और पसंद करते हैं, और आप जो भी है अच्छा या बुरा जो भी रिज़ल्ट है हमें बाद में मिलता है। लेकिन थिएटर का जो रिज़ल्ट है वो ऑन the spot मिलता है, उसी वक्त मिलता है। तो ये है। और अब वेब सीरीज़ आ गई है। वेब सीरीज़ में एक चीज़ है कि वहाँ सेंसर नाम की कोई चीज़ नहीं है, तो जो प्रोड्यूसर्स वगैरह हैं उसमें लिबर्टी ज़्यादा ले लेते हैं। लेकिन हर चीज़ मैं तो यही कहूँगा कि समय बदल रहा है, टाइम चेंज हो रहा है, चीज़ें एडवांस होती चली जा रही हैं और इसलिए हर चीज़ जो है पॉपुलर हो रही है। अब देखिएगा वेब सीरीज़ के बाद टेलीविज़न की टीआरपी कम हो जाएगी, जो प्राइवेट चैनल्स वगैरह हैं, क्योंकि लोगों को हर चीज़ जो है बैठे-बैठे देखनी है। आपने मोबाइल खोला, वो देखा।
वेब सीरीज़ में सेंसरशिप का कोई इन्वॉल्वमेंट नहीं होता है, तो आपके लिए कितना चैलेंजिंग हो जाएगा, या मतलब वेब सीरीज़ में आप सब कुछ दिखा सकते हैं?
जी जी जी। नहीं, मैंने मैंने जिन लोगों के साथ काम किया वो लोग बहुत ही सुलझे हुए दिमाग के लोग थे। फ़रहान अख्तर और ज़ोया अख्तर जो हैं, जो बहुत ही अच्छे प्रोड्यूसर डायरेक्टर हैं, उन्होंने बहुत अच्छी अच्छी फिल्में भी बहुत अच्छी अच्छी बनाई हैं, बड़ी संजीदा फिल्म बनाई है और बहुत अच्छी फिल्म बनाई है। लेकिन ये ज़रूर मैं कहूँगा कि हाँ, सेंसर नहीं होने की वजह से थोड़ा सा समाज पे असर तो पड़ेगा इसका। लेकिन हमारी भारतीय सभ्यता, भारतीय परंपरा, भारतीय संस्कृति पूरे वर्ल्ड में अगर कहा जाए तो सबसे अच्छी अगर कहीं है तो वो हिंदुस्तान है। अगर कहीं सबसे अच्छा देश है तो वो हिंदुस्तान है। यदि यहाँ सबसे ज़्यादा इकोनॉमिक अच्छी है तो वो हिंदुस्तान है।
अभी तक आप अपनी प्रोफेशनल लाइफ के बारे में बता रहे थे, अब मैं आपकी ज़ाती ज़िंदगी के बारे में जानना चाहती हूँ कि एक्टिंग के बाद जब सब ओवर हो जाता है, थिएटर से जब आप फारिग हो जाते हैं, उसके बाद आप क्या करते हैं?
हाँ, बिल्कुल सही कहा आपने। मुझे बहुत शौक़ है, मैं बताऊँ आपको, स्पोर्ट्स का बहुत शौक़ है मुझे। और जब भी मुझे खाली वक्त मिलता है, मेरे बच्चों को भी, मेरे दो बेटे हैं, शिवम और शुभम सिंह, और मेरी एक बेटी है शिवांगी सिंह, और तीनों बच्चे मेरे साथ ही रहते हैं।
और उनको भी, मेरे बच्चों को भी स्पोर्ट्स का बहुत शौक़ है और हम लोग खाली टाइम में कोशिश यही करते हैं कि हम लोग मिल के खेलें। जैसे बैडमिंटन खेलता हूँ, टेनिस खेलता हूँ, मैं स्क्वॉश खेलता हूँ, बहुत सारे स्पोर्ट्स करता हूँ, स्विमिंग का मुझे बहुत शौक़ है। तो मैं इन सब जगहों पे ज़्यादा अपना टाइम बिताता हूँ और बच्चों के साथ घूमने फिरने पे भी थोड़ा सा टाइम देता हूँ। मुझे ऐसा लगता है बच्चे, हमारी रिस्पॉन्सिबिलिटी बच्चों के प्रति भी थोड़ा सा होती है। अगर हमें भगवान ने पिता बनाया है तो पिता के साथ साथ हमें एक धर्म भी दिया है उन्होंने कि हमें अपने धर्म को भी निभाना चाहिए। और हर इंसान को हिंदुस्तान में माता पिता जो लोग बनते हैं उनको धर्म भी निभाना चाहिए। अपने बच्चों की परवरिश अच्छी तरह से करें। और बच्चों को भी मैं नसीहत यही देना चाहूँगा हिंदुस्तान में कि अपने माँ बाप, जिस तरह माँ बाप आपके जब छोटे छोटे आप होते हैं तो आपके हाथ पकड़ के माँ बाप आपको चलना सिखाते हैं, लेकिन जब बड़े हो जाते हैं, जब बाप माँ बाप बुढ़े हो जाते हैं, तब आप माँ बाप का हाथ छोड़ देते हो। तो मैं बच्चों को यही कहना चाहता हूँ, अपने माँ बाप, बूढ़े माँ बाप का हाथ पकड़े रखिएगा। अगर आप उनका हाथ पकड़ के रखेंगे तो आपको किसी के पैर पकड़ने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी जीवन में। आपके जीवन में यदि कोई लिविंग गॉड है तो वो आपके माँ बाप हैं, इसलिए अपने माँ बाप का सम्मान हमेशा करें।
आप एक्टिंग में आए तो आप भी अपने बच्चों से एक्सपेक्ट करते हैं कि वो भी एक्टर बने आपकी तरह कामयाब एक्टर?
जी, मेरे मेरे दोनों बेटे जो हैं, वो बड़ा बेटा तो बहुत जल्दी आपको खुशखबरी भी सुनाई दूंगा मैं कि एज ए हीरो काम करना चाहता है, टेलीविज़न में बिल्कुल नहीं काम करना चाहता है वो वो फिल्म में ही ज़्यादा इंटरेस्टेड है और मैं चाहूँगा भी कि वो फिल्म में ही काम करे और फिल्म ही को वो अपना करियर बनाए। और छोटा वाला बेटा अभी ग्रेजुएशन कर रहा है दिल्ली में, दिल्ली यूनिवर्सिटी में पढ़ता है वो वो भी बहुत इच्छुक है और वो भी थिएटर वगैरह करता रहता है। अभी छोटा सा है, अभी भी करता है। मेरी बेटी को कोई शौक़ नहीं है, मेरी बेटी जो है वो फिटनेस में है, हाँ, और वो फिटनेस के लिए ज़्यादा वो एक्टिव रहती है।
अब आपसे मैं आखिरी सवाल पूछूंगी, आपने हिंदी फ़िल्मों के अलावा भोजपुरी फ़िल्में भी की हैं।
जी।
तो भोजपुरी फ़िल्मों में ज़्यादा आपको मज़ा आया या फिर अ, हिंदी फ़िल्मों में? क्योंकि भोजपुरी मेरे ख्याल से आपकी ज़बान नहीं होगी जितनी कि हिंदी है।
मेरी भोजपुरी ज़बान बिल्कुल नहीं है।
कैसा लगता?
और मैंने भोजपुरी फ़िल्में, मैंने जो जो फिल्म की, गंगा की बेटी मैंने फ़िल्म की, वो सुपर डुपर हिट हुई। उसके बाद आ, मैंने कई सारी फ़िल्में की हैं, भोजपुरी में कई सारी फ़िल्में की हैं। मैं देश की सभी भाषाओं का बहुत सम्मान करता हूँ और हर भाषा मुझे बहुत अच्छी लगती है। मैं ये कहूँगा हमारे देश की हर भाषा बहुत अच्छी है, लेकिन मैं तनिक अपनी भोजपुरी भाषा को ज़्यादा ही प्यार करता हूँ।
एक डायलॉग सुना दीजिए।
क्योंकि बेटा के बुता पर खानदान के इज्जत नहीं खे संभले, जब तक हमरा जान में जान बा, हमरा शान रामभद्र के शान के ऊपर रही। और डर लगता तो अपने बचुआ के अपने अचरुआ में छिपाए ले, हाँ, हम जात बा और हम जा रहे हैं और अब ना आई। मेरी माँ जो है उस भाषा में ही बात करती है, बिटुआ इधर आ जाओ, बिटुआ कहाँ जा रहे हो, बिटुआ ये कर, तो वो मुझे अपनी माँ की भाषा, मुझे अपनी माँ की याद दिलाती है वो भाषा। और इसलिए मैं हमेशा साल में एक पिक्चर, साल में एक, ज़्यादा नहीं करता हूँ, साल में एक पिक्चर करता हूँ। अभी मेरी पिक्चर आई है पवन सिंह के साथ, माँ तुझे सलाम, बहुत बड़ी हिट हुई है फिल्म। और जैसे मैंने कहा ना कि वो मुझे ऐसा लगता है भोजपुरी जब मैं भाषा को देखता हूँ या फिल्म देखता हूँ तो मुझे अपनी माँ की बहुत याद आती है उस वक्त कि मेरी माँ ऐसे बोलती है, मेरी माँ ऐसे गाँव में रहती थी, मेरी माँ ऐसे चलती थी, मेरी माँ ऐसे करती थी। तो मेरी माँ की वजह से मुझे वो वो भाषा से बहुत स्नेह और प्रेम है। और भोजपुरी का डायलॉग तो मुझे बहुत बहुत डिफ़िकल्ट लगता था बोलना। मैंने हिंदुस्तान की सभी भाषाओं में काम किया है, मैं आपको बता दूं। मैंने तेलुगु में काम किया है, मैंने तमिल में काम किया है, मैंने मलयाली में काम किया है, मैंने गुजराती में किया है। कोई देश की भाषा ऐसी नहीं है जिसमें लैंग्वेज में फ़िल्म बनी हो मैंने काम ना किया हो। जैसे तमिल, तेलुगु जो है बहुत डिफ़िकल्ट भाषा है, थोड़ा सा रटता हूँ, याद करता हूँ और मतलब को समझने की कोशिश करता हूँ कि इसका मतलब ये है। इस तरह मैंने फ़िल्में की हैं। मेरी लास्ट फिल्म थी मिस्टर रोमियो, प्रभुदेवा, शिल्पा शेट्टी के साथ, तमिल में बहुत बड़ी हिट हुई थी। मैंने नगमा और राजशेखर के साथ की थी, आवेशम करके एक फ़िल्म थी, तेलुगु में थी, बहुत बड़ी हिट हुई थी। मैंने मलयालम में एक फ़िल्म की थी जिसमें सैंडलवुड स्मगलर बना है, विलन विलन का रोल किया था मैंने उसमें।
एक डायलॉग आप मलयालम में सुना दीजिए मीनिंग के साथ। लेकिन
उसमें उसका डायलॉग था, उसका उस, उस कैरेक्टर का नाम था टेकन, विलन था, वो सैंडलवुड स्मगलर था उसमें। तो वो कहता था, ननकन मनसी लाए लो टेकन, मतलब मेरा नाम टेकन है, टेकन। तो वो कहता था ननकन मनसी लाए लो टेकन, और कान में बाली पहनता था, वो कान को यूं यूं करता था। तो that was a thing. बहुत अच्छा जर्नी मेरी बहुत अच्छी रही है। फिल्में मैंने बहुत अच्छी की हैं, टेलीविज़न बहुत अच्छा किया है। सभी ईश्वर की दया रही है कि काम के लिए मेरे पास फ्लडेड विद the work है। अभी सिया के, राम सिया के लव कुश एक शो आ रहा है जिसमें मैं दशरथ की भूमिका निभाऊंगा, राम के पिता की। देवों का देव महादेव चल रहा है स्टार भारत पे, वो चल रहा है। अभी मेरा एक नया शो एक और बन रहा है डी डी वन के लिए, जिसकी शूटिंग इन दिनों बॉम्बे में चल रही है, वो चल रहा है। और कई सारे हैं शो जो चलते रहते हैं, ऑन एंड ऑफ होते रहते हैं। और मैं बहुत इन्जॉय करता रहता हूँ। दस हज़ार एपिसोड कर चुका हूँ अभी तक। और कभी काम ने मुझे नहीं छोड़ा और मैंने काम को नहीं छोड़ा, बस यूँ समझ लीजिए।
बहुत मज़ा आया आपसे बात करके और इतनी सारी चीज़ें आपके जानने को मिली और आपने अपना कीमती वक्त हमें दिया, इसके लिए बहुत बहुत शुक्रिया।
Thank you so much, thank you so much.
तो नाज़रीन, हम बात कर रहे थे सुरेंद्र पाल जी से, जो कि एक बहुत ही वर्सेटाइल पर्सनालिटी हैं, बहुत ही खूबसूरत पर्सनालिटी, बहुत ही अच्छी शख्सियत के मालिक हैं और इतने सारे उन्होंने रोल्स किए, चाहे वो द्रोणाचार्य हो या फिर किल्विश हो या फिर देवों के देव महादेव में भी आपने उन्हें देखा होगा। तो बहुत मज़ा आया और मुझे यकीन है कि आपको भी आज का ये एपिसोड बहुत बहुत अच्छा लगा होगा। फ़िलहाल मुझे और मेरी पूरी टीम को दीजिए इजाज़त, अगले हफ्ते फिर आऊँगी एक नई शख्सियत के साथ। अल्लाह हाफिज़।